हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं Eduteria के Full Syllabus Test-1 के हिंदी मीडियम के क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहा हूं। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, निम्न में से कौन सा स्थल बिहार में नौ पाषाणकालीन स्थलों में शामिल है? तो रोहतास का सेनुआर भी शामिल है, गया का ताराडीह भी शामिल है और सारण का चिरांद भी शामिल है। ये सभी शामिल हैं। इन स्थलों से पत्थर के बने सूक्ष्म औजार तथा हड्डी निर्मित उपकरण साक्ष्य के रूप में प्राप्त हुए हैं। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। मेगास्थनीज ने लिखा इंडिका, तो ए का थ्री हो जाएगा। टॉलमी ने ज्योग्राफी को लिखा तो बी का वन हो जाएगा। प्लिनी ने नेचुरल हिस्टोरिका लिखा तो सी का टू हो जाएगा। और ह्वेनसांग ने सी यू की लिखा। मेगास्थनीज ने इंडिका लिखा, ए का थ्री हो जाएगा, सॉरी ए का थ्री। और टॉलमी ने ज्योग्राफी लिखा तो बी का वन हो जाएगा। प्लिनी ने नेचुरल हिस्टोरिका लिखा तो सी का टू हो जाएगा। ह्वेनसांग ने सी यू की लिखा तो डी का फोर हो जाएगा। तो इसमें से ए का थ्री, बी का टू, सी का ए का थ्री, बी का वन, सी का टू एंड डी का फोर, राइट ऑप्शन सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय हीनयान से संबंधित है? तो हीनयान से दो संप्रदाय संबंधित है, वैभाषिक तथा सौतांत्रिक। सौत्रांतिक हीनयान से संबंधित है। माध्यमिका एवं विज्ञानवाद ये महायान के प्रमुख संप्रदाय हैं। तो इसमें से ए हो जाएगा Sautrantika, right option A. Next question, निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? हड़प्पा सभ्यता के लोग प्रकृति पूजक थे, ये सही है। इन्होंने विशाल पूजा स्थलों का निर्माण करवाया। जादू टोना पर भरोसा करते थे, जादू टोना पर तो भरोसा करते थे, ये सही है, लेकिन इन्होंने विशाल पूजा स्थलों का निर्माण करवाया था ऐसा साक्ष्य अभी नहीं प्राप्त हुआ है, तो ये गलत है। सो राइट ऑप्शन बी होगा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? तो प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था राजगृह में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, अजातशत्रु के शासनकाल में। वैशाली में नहीं हुआ था, पाटलिपुत्र में भी नहीं हुआ था, कुंडलवन में भी नहीं हुआ था। उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। अग्रहार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो यह ब्राह्मण को दी गई भूमि होती थी और इस पर कोई भी टैक्स नहीं देना होता था, राइट ऑप्शन ए होगा। गुप्त काल में अपहृत भूमि के अंतर्गत किस प्रकार की भूमि को रखा जाता था? जो भूमि खेती के लिए उपयुक्त हो, जो भूमि खेती के लिए उपयुक्त हो उसको कहा जाता था क्षेत्र।
तो ये नहीं होगा। जो भूमि जोती नहीं जाती थी उसको खील कहा जाता था, ये भी नहीं होगा। बिना जोती गई जंगली भूमि, बिना जोती गई जंगली जंगली भूमि को अपहृत कहा जाता था, तो ये सही होगा, राइट ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से चीनी यात्री ने बौद्ध शिक्षा केंद्र नालंदा की यात्रा की थी? तो ह्वेनसांग ने भी की थी और इत्सिंग ने भी की थी। ह्वेनसांग 645 ईस्वी तक भारत में रहा। वह बौद्ध विश्वविद्यालय नालंदा में पढ़ने के लिए तथा भारत से बौद्ध ग्रंथ ले जाने के लिए आया था। इत्सिंग 670 ईस्वी में नालंदा आया। उसके अनुसार नालंदा विश्वविद्यालय का भरण पोषण 200 गांवों के राजस्व से होता था। तो इसमें से ए और बी दोनों ही सही है, उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने सिकंदर द्वितीय की उपाधि ग्रहण की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने, राइट ऑप्शन सी होगा। प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय का संबंध विजयनगर के किस राजवंश से था? तुलु वंश से था, राइट ऑप्शन सी होगा। निम्नलिखित में से कौन कादरी सिलसिले का संस्थापक था? Sheikh Abdul Qadri Jilani, right option A होगा। मुगल काल में टोडरमल द्वारा किस वर्ष दहसाला प्रणाली की शुरुआत की गई थी? तो दहसाला प्रणाली की शुरुआत अकबर के शासनकाल के चौबीसवें वर्ष 1880 में की गई थी, 1880 में, राइट ऑप्शन ए होगा। मध्यकालीन भारत में रहट किससे संबंधित था? तो मध्यकालीन सिंचाई व्यवस्था में रहट काफ़ी प्रचलन में था। इसकी सहायता से सिंचाई हेतु पानी अधिक गहराई से निकाला जाता था। रहट एक सिंचाई यंत्र था, राइट ऑप्शन सी होगा, सिंचाई का साधन। पानीपत के युद्ध के समय मराठाओं का पेशवा कौन था? बालाजी बाजीराव था, Balaji Bajirao, right option C होगा। बालाजी बाजीराव के समय में ही पानीपत का तृतीय युद्ध 14 जनवरी 1761 को अहमद शाह अब्दाली एवं मराठों के बीच हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लॉर्ड डलहौजी के समय नहीं हुआ था? तो लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल था 1848 से 1856 तक। प्रथम तार लाइन कलकत्ता से आगरा शुरू किया गया इन्हीं के टाइम में, कब? अठारह सौ तिरपन में, तो यह हुआ था। लोक निर्माण विभाग की स्थापना की गई थी कब? अठारह सौ चौवन में, तो ये है। नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित किया गया था, यह भी अठारह सौ चौवन में, तो ये तीनों ही सही है। उपयुक्त में से लॉर्ड डलहौजी के समय नहीं हुआ था, तो उपरोक्त में से सभी हुआ था, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। ब्रिटिश शासन के दौरान सर्वप्रथम सिविल सेवा की परीक्षा निम्नलिखित में से किसने पास की थी? तो सर्वप्रथम सिविल सेवा की परीक्षा सत्येंद्र नाथ बोस ने पास की थी अठारह सौ तिरसठ में, तो इसमें से कोई हो, नहीं होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट से सिविल सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा की व्यवस्था की गई थी।
निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र अवध राज्य का संस्थापक था? सादत खां था, राइट ऑप्शन ए होगा। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के माध्यम से महिलाओं को मताधिकार प्रदान किया गया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 के माध्यम से, राइट ऑप्शन बी होगा। निम्नलिखित में से गवर्नर जनरल, किस गवर्नर जनरल ने कहा था भारत के राष्ट्रीय विकास के लिए विदेशी पूंजी एक अनिवार्य शर्त है? तो लॉर्ड कर्जन ने कहा था और इसके जवाब में दादा भाई नौरोजी ने कहा था कि विदेशी पूंजी भारतीय संसाधनों की लूट और शोषण का जरिया है। राइट ऑप्शन सी होगा। निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रमुख भूमिका थी? तो खेड़ा सत्याग्रह में भी उनकी भूमिका थी, नागपुर झंडा सत्याग्रह में भी, बलसाड सत्याग्रह में भी उनकी भूमिका थी। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। मैं नास्तिक क्यों हूँ नामक लेख किसने लिखा था? भगत सिंह ने लिखा था, राइट ऑप्शन सी होगा। गांधी जी द्वारा किस वर्ष वर्धा से अपनी हरिजन यात्रा आरंभ की गई थी? तो 7 नवंबर 1933 को वर्धा से गांधी जी ने अपनी हरिजन यात्रा आरंभ की थी। 29 जुलाई 1934 तक यानी 9 महीने तक वह देश का दौरा करते रहे। उन्होंने 20,000 किलोमीटर की यात्रा की थी। राइट ऑप्शन बी होगा 1933 में। फ्लाउड आयोग का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? तो भू राजस्व से था, भू राजस्व से, राइट ऑप्शन बी होगा। बंगाल भू राजस्व आयोग जिसे फ्लाउड आयोग के नाम से भी जाना जाता था, इसी आयोग ने सरकार को भू राजस्व की दर आधे से कम करके एक तिहाई की सिफारिश की थी। इस आयोग की अनुशंसा के कारण बंगाल में 1946 के उत्तरार्ध में तेभागा आंदोलन शुरू हुआ था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस का संविधान तैयार किया गया था? तो मद्रास के 1908 के अधिवेशन में, राइट ऑप्शन सी होगा। कांग्रेस का 23वां अधिवेशन 1908 में मद्रास में आयोजित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। इसी अधिवेशन में कांग्रेस के संविधान का निर्माण किया गया था। लैंड होल्डर सोसाइटी का गठन किस वर्ष किया गया था? 1838 में द्वारका नाथ टैगोर के द्वारा कलकत्ता में किया गया था। 1838, राइट ऑप्शन सी होगा। 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक लंदन में आयोजित प्रथम गोलमेज सम्मेलन के संदर्भ में कौन सा युग्म सुम, सही सुमेलित नहीं है? तो दलित की तरफ से भीमराव अंबेडकर प्रतिनिधि के रूप में शामिल हुए थे, व्यापारियों के की तरफ से होमी मोदी शामिल हुए थे और सिख समुदाय की तरफ से सरदार संपूर्ण सिंह शामिल हुए थे। तो उपयुक्त में से सही सुमेलित नहीं है, तो सभी सही सुमेलित हैं, सो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। अहमदिया आंदोलन का संस्थापक कौन था? मिर्जा गुलाम अहमद। अहमदिया आंदोलन के संस्थापक मिर्जा गुलाम अहमद थे। इस आंदोलन का लक्ष्य ईसाई मिशनरियों के प्रभाव से इस्लाम का बचाव तथा पुनर्जागरण लाने का प्रयास करना था। राइट ऑप्शन ए होगा मिर्जा गुलाम अहमद, मिर्जा गुलाम अहमद ए। निम्नलिखित में से किस भारतीय ग्रंथ का अंग्रेजी में अनुवाद सर विलियम जोन्स ने किया था? अभिज्ञान शकुंतलम का, सत्रह सौ नवासी में, राइट ऑप्शन बी होगा।
रामप्रसाद बिस्मिल एवं अशफाक उल्ला खां को किस षड्यंत्र केस के तहत फांसी की सजा दी गई थी? काकोरी षड्यंत्र केस के तहत। राइट ऑप्शन ए होगा। काकोरी षड्यंत्र केस हुआ था अगस्त 1925 में। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान पहली बार व्यापक स्तर पर वंदे मातरम का प्रयोग किया गया था? स्वदेशी आंदोलन के दौरान, राइट ऑप्शन सी होगा। किस यूरोपियन कंपनी का भारत में आगमन सबसे अंत में हुआ था? तो सबसे पहले आगमन हुआ पुर्तगाली, उसके बाद डच आए, उसके बाद ब्रिटिश, देन डेनिश, देन फ्रांसीसी और सबसे अंत में आए थे स्वीडिश। तो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी सबसे लास्ट में आई थी। किस उत्तरकालीन मुगल शासक ने औरंगजेब द्वारा आरोपित जजिया कर को समाप्त कर दिया था? बहादुर शाह प्रथम ने। बहादुर शाह प्रथम, राइट ऑप्शन सी होगा। नील किसान विद्रोह किस वर्ष हुआ था? अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ था, बिहार और बंगाल के क्षेत्र में दिगंबर विश्वास एवं विष्णु विश्वास के नेतृत्व में। अठारह सौ उनसठ साठ, राइट ऑप्शन बी होगा। अठारह फरवरी 1946 को शाही नौसेना विद्रोह का आरंभ किस स्थान से हुआ था? तो बम्बई के नौसैनिक प्रशिक्षण पोत एच एम आई एस तलवार से हुआ था। तो बम्बई हो जाएगा राइट ऑप्शन सी। इंडियन मुसलमान नामक पुस्तक किसने लिखा था? विलियम हंटर ने लिखा था 1870 में। ब्रिटिश सरकार को मुसलमानों से समझौता करने का सुझाव दिया गया था इस पुस्तक में। सो राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। भारत के चुनाव आयोग से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हमारे देश में चुनाव एक स्वतंत्र और स्वायत्त चुनाव आयोग द्वारा करवाए जाते हैं, ये सही है। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, यहाँ तक तो सही है। तथा चुनाव आयुक्त सरकार के प्रति जवाबदेह होता है, नहीं, ना तो राष्ट्रपति के प्रति और न ही सरकार के प्रति जवाबदेही होती है उनकी, तो ये गलत है। सो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? केवल एक, राइट ऑप्शन ए होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए असत्य कथन पर विचार कीजिए। मिजोरम और नागालैंड में लोकसभा की सीटें समान हैं, तो ये सही है। सभी केंद्र शासित प्रदेशों में लोकसभा की सीटें समान हैं, नहीं, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में लोकसभा की सीटें समान नहीं हैं। जैसे कि दिल्ली में सात सीट है, जबकि जम्मू कश्मीर में पाँच, दादर नगर हवेली और दमन एवं दीव में दो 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 है, जबकि चंडीगढ़, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, लद्दाख, पुदुचेरी व लक्षद्वीप में एक एक लोकसभा की सीटें हैं, तो ये गलत है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें सर्वाधिक हैं, ये सही है। तो गलत कौन सा है? बी गलत है, सो राइट ऑप्शन बी होगा। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के लिए मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा गया है? तो ये तीसरे स्थान पर रखा गया है, राइट ऑप्शन सी होगा।
किसी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने हेतु न्यायालय कौन सी रिट जारी करेगा? बंदी प्रत्यक्षीकरण जारी करेगा। इनमें से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। मौलिक अधिकार से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान में अनुच्छेद सत्रह के अनुसार किसी भी दलित को मंदिर में प्रवेश करने से, पढ़ने से व सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से नहीं रोका जा सकता है, ये सही है। समानता के सिद्धांत का हनन होने पर दलित अनुच्छेद पंद्रह का सहारा ले सकते हैं, ये भी सही है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सत्य है? दोनों ही सही है, राइट ऑप्शन सी होगा। भारतीय संसद में राज्यसभा सदस्यों का चुनाव होता है, सीधे जनता के द्वारा नहीं, राज्य के लोकसभा निर्वाचित सदस्यों द्वारा नहीं, राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, राइट ऑप्शन सी होगा। निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन आठवीं अनुसूची के भाषा से संबंधित नहीं है? तो इक्कीसवां संविधान संशोधन आठवीं अनुसूची के भाषा से संबंधित है। इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। इकहत्तरवां संविधान संशोधन भी आठवीं अनुसूची के भाषा से संबंधित है। इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को शामिल किया गया था। इसके अलावा एक और संशोधन है, बानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा बोडो, डोगरी, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। छब्बीसवां संविधान संशोधन अधिनियम ये आठवीं अनुसूची के भाषा से संबंधित नहीं है। छब्बीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर भारतीय रियासतों के शासकों के प्रिवी पर्स और विशेष विशेषाधिकारों की समाप्ति से संबंधित है, यानी एबोलिशन ऑफ प्रिवी पर्स से संबंधित है। सो राइट ऑप्शन बी होगा। सर्वप्रथम एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव दिया गया था, क्रिप्स मिशन के द्वारा दिया गया था। Cripps mission, right option B होगा। निम्न में से कौन ऐसे राष्ट्रपति हैं जो राष्ट्रपति बनने के पूर्व उपराष्ट्रपति भी बने थे? बीबी गिरी बने थे, आर वेंकट रमन भी, शंकर दयाल शर्मा भी, इसके अलावा बी डी जत्ती, के आर नारायणन। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? मेनका गांधी बनाम भारत संघ विदेशी भ्रमण से संबंधित, ये सही है। पुट्टा स्वामी बनाम भारत संघ निजता का अधिकार से संबंधित, ये सही है। इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ पिछड़े वर्गों के आरक्षण से के लिए, ये भी सही है। तो उपयुक्त सुमेलित नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय घास का मैदान नहीं है? तो अफ्रीका का, पूर्वी अफ्रीका का सवाना उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, ब्राज़ील का कंपोस भी उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है और वेनेजुएला का लानोस भी उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। तो उपयुक्त में से घास का, सभी घास के मैदान है, उष्णकटिबंधीय घास के ही मैदान है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान भूमध्य रेखा के दोनों तरफ फैले हुए हैं।
और शीतोष्ण घास के मैदान जो हैं वो हैं अर्जेंटीना का पैम्पास, दक्षिण अफ्रीका का वेल्ड, ऑस्ट्रेलिया का डाउन्स और मध्य एशिया का स्टेपी। लवणता कितने ग्राम जल में मौजूद नमक की मात्रा होती है? तो एक हज़ार ग्राम में मौजूद नमक की मात्रा होती है, राइट ऑप्शन बी होगा। महासागर की औसत लवणता 35 ग्राम प्रति हज़ार ग्राम होती है। पृथ्वी पर उपलब्ध संपूर्ण जल में महासागरीय जल के बाद दूसरा प्रमुख जल क्षेत्र कौन है? तो दूसरा प्रमुख जल क्षेत्र है बर्फ छत्रक, आइसबर्ग, राइट ऑप्शन ए होगा। महासागरों में 97.3% टोटल जो जल अवेलेबल है वो महासागरों में है 97.3%, बर्फ छत्रक के रूप में है 2%, भूमिगत जल जो है वो है 0.68%, झीलों का मीठा जल जो है 0.009% है, स्थलीय समुद्र में नमकीन झीलें 0.009%, वायुमंडल में जो जल है वो है 0.0019% और नदियों में जो जल है वो है 0.0001%। निम्नलिखित खगोलीय स्थिति किस घटना को प्रकट करती है? तो सूर्य का प्रकाश जो आ रहा है पृथ्वी की तरफ उसको चंद्रमा छेके हुए है, तो यानी सूर्य दिखाई नहीं देगा, यानी चंद्रमा की छाया जो है पृथ्वी पर पड़ेगी, जिस कारण से सूर्य दिखाई नहीं देगा। तो यह स्थिति बन रही है सूर्य ग्रहण की, तो सूर्य ग्रहण राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या परिवर्तन के लिए कौन से कारक उत्तरदायी है? तो जनसंख्या परिवर्तन के लिए जन्म भी उत्तरदायी है, जन्म दर, मृत्यु दर भी, मृत्यु यानी प्रवास यानी माइग्रेशन भी है, तो राइट ऑप्शन ए होगा। निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित है? पेंटागोनिया अर्जेंटीना में स्थित एक शुष्क मरुस्थल है, ये सही है। आटाकामा उज्बेकिस्तान में है, नहीं। आटाकामा जो है उत्तरी चिली में है, तो ये गलत है। काराकुम सोमालिया में है, काराकुम जो है तुर्कमेनिस्तान में है, तो ये भी गलत है। सही कौन सा है? A, so right option A होगा। पंद्रह डिग्री पश्चिमी देशांतर पर दिन के दो बज रहा हो तो उसी समय पूर्व पैंतालीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर कितना बज रहा होगा? तो पश्चिमी डिग्री पंद्रह डिग्री पश्चिमी देशांतर है और पैंतालीस डिग्री पूर्वी देशांतर है, तो इन दोनों में कितना गैप है? पंद्रह प्लस पैंतालीस, साठ डिग्री का गैप है। और हम जानते हैं कि एक डिग्री एक डिग्री देशांतर में चार मिनट का अंतर होता है, चार मिनट, चार मिनट, तो साठ डिग्री में कितना होगा? साठ में चार से मल्टीप्लाई करेंगे छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस मिनट। दो सौ चालीस मिनट मतलब कितना घंटा? दो सौ चालीस में साठ से मल्टी डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा चार घंटे, यानी फोर आवर। चूँकि पूर्वी देशांतर है तो चार घंटा ज़्यादा होगा, तो दो बज रहा है उसमें चार घंटा जोड़ देंगे तो छः बज रहा होगा, तो सिक्स पी एम होगा, शाम के छः बज रहे होंगे, राइट ऑप्शन सी होगा। मतलब जब पंद्रह डिग्री पश्चिमी देशांतर पर दिन का दो बज रहा होगा उसी टाइम में पैंतालीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर शाम के छः बज रहे होंगे।
लेब्राडोर जलधारा अवस्थित है। तो लेब्राडोर जलधारा जो है उत्तरी अटलांटिक ओशियन की, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन की एक कोल्ड करंट है। ये स्थित है, इसकी अवस्थिति उत्तरी अमेरिका एवं दक्षिणी अमेरिका के मध्य नहीं, उत्तरी अमेरिका एवं एशिया के मध्य नहीं, उत्तरी अमेरिका एवं ग्रीनलैंड के मध्य में इसकी अवस्थिति है। राइट ऑप्शन सी होगा। ये कोल्ड करंट का डायरेक्शन होता है पोल से इक्वेटर की तरफ। वायुमंडल के किस मंडल में अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं? तो सबसे पहले तो ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद में स्ट्रेटोस्फेयर, देन देन उसके बाद में मीजोस्फेयर यानी मध्य मंडल। मध्य मंडल में ही अंतरिक्ष से आने वाली जो उल्का पिंड है इसमें जल करके राख बन जाती है। सो राइट ऑप्शन बी होगा। आ, ये मध्य मंडल जो है ये फैला हुआ है 50 किलोमीटर से लेकर के 80 किलोमीटर के बीच में स्थित है। कोरल सागर कहाँ अवस्थित है? तो यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्व में है। राइट ऑप्शन ए होगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021-22 में बिहार के सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी की स्थिर कीमत पर वृद्धि दर कितनी रही? तो स्थिर कीमत पर वृद्धि दर वृद्धि दर 11 प्रतिशत रही, जबकि वर्तमान कीमत पर 15 प्रतिशत रही। तो 11 प्रतिशत राइट ऑप्शन सी होगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्तमान में राज्य में शहरीकरण का स्तर क्या है? तो पिछले साल 15.3 प्रतिशत था और इस बार के डाटा के अकॉर्डिंग 16.2 प्रतिशत, राइट ऑप्शन सी होगा। वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीएसडीपी का कितना होने का अनुमान है? तो दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत होने का अनुमान है, राइट ऑप्शन बी होगा। पिछले वर्ष तीन दशमलव चार सात प्रतिशत रहने का अनुमान था। बिहार बजट 2023-24 के अनुसार बिहार का विकास दर कितना रहने का अनुमान है? पंद्रह दशमलव दो चार प्रतिशत रहने का अनुमान है, राइट ऑप्शन बी होगा। केंद्रीय बजट 2023-24 में निर्धारित विकास की सात प्राथमिकताएं जिसे सप्तर्षि नाम दिया गया है में शामिल नहीं है। सक्षमता को सामने लाना ये शामिल है, हरित विकास ये भी शामिल है, वित्तीय क्षेत्र ये भी शामिल है, समावेशी विकास भी शामिल है, अंतिम व्यक्ति तक पहुंच शामिल है, अवसंरचना एवं निवेश शामिल है, सक्षमता को सामने लाना ये तो शामिल है ही, हरित विकास शामिल है ही, युवा शक्ति भी शामिल है और वित्तीय क्षेत्र भी शामिल है। ये सात चीज़ें शामिल हैं। तो उपयुक्त में से शामिल नहीं है तो ये सभी शामिल है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। भारत के आरक्षित विदेशी मुद्रा कोषों में भारी गिरावट 2022 के दौरान आई। आरबीआई के आंकड़े के अनुसार दिसंबर 2022 के अंत में कुल विदेशी मुद्रा कोष कितनी राशि के थे? तो पाँच सौ बासठ अरब डॉलर के थे। पाँच सौ बासठ अरब डॉलर, राइट ऑप्शन ए होगा।
राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत देश में लगभग इक्यासी करोड़ जनसंख्या को कितनी अवधि तक निःशुल्क अनाज उपलब्ध कराने की घोषणा केंद्र सरकार ने दिसंबर 2022 में की है? एक वर्ष तक। राइट ऑप्शन बी होगा। भंडारी समिति किससे संबंधित संबंधित है? तो भंडारी समिति की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में ग्रामीण बैंकों के पुनर्गठन और सुधार के लिए की गई थी। तो ये संबंधित है प्रत्यक्ष कराधान से नहीं, कृषि ऋण से भी नहीं, अप्रत्यक्ष कराधान से भी नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट ऑप्शन डी होगा। निम्न में से किसके द्वारा अनवरत योजना का प्रतिपादन किया गया था? तो अनवरत योजना लाई गई थी जनता पार्टी के सरकार के द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर अस्सी के बीच में। तो ये आधारित था गुन्नार मिर्डल, गुन्नार मिर्डल, मिर्डल के द्वारा ये प्रतिपादित किया गया था, उनके मॉडल पे ये आधारित था। ऐसा इसलिए क्योंकि उनकी पुस्तक एक थी द एशियन ड्रामा, उस पुस्तक में उन्होंने अनवरत योजना का उल्लेख किया था। तो हेरोड डोमर मॉडल नहीं होगा, पीसी महालनोबिस भी नहीं होगा, डी आर गॉडगिल भी नहीं होगा, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। वर्ष 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा गठित राष्ट्रीय नियोजन समिति को के अध्यक्ष कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे, राइट ऑप्शन सी होगा। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया था, राइट ऑप्शन बी होगा। डार्विन के अनुसार जीवों की विकास प्रक्रिया में कुछ अनुवांशिक परिवर्तन होते रहते हैं एवं केवल उपयोगी लक्षण और उपयोगी परिवर्तन ही अगली पीढ़ी में स्थानांतरित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बी नाइट्रीकरण में भाग लेने वाले जीवाणु हैं। तो बी नाइट्रीकरण का मतलब होता है कि मिट्टी में मौजूद नाइट्रेट, नाइट्राइट या फिर अमोनिया को, अमोनिया के यौगिक को फिर से नाइट्रोजन में बदल देना, नाइट्रोजन गैस में बदल देना, ये कहलाता है बी नाइट्रीकरण। और ये काम किया जाता है थायोबैसिलस एम माइक्रोबैसिलस के द्वारा। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। घोंघा, सीप, कटल फिश, ऑक्टोपस निम्न में से किस संघ के जीव हैं? तो ये हैं मोलस्का संघ के जीव हैं, राइट ऑप्शन बी होगा। मोलस्का संघ के जीवों का शरीर काफ़ी कोमल होता है। कुछ जीवों का शरीर कैल्शियम निर्मित कवच के अंदर होता है। इनमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। पादप कोशिकाओं में वर्णक उपस्थित होते हैं। तो पादप कोशिकाओं में वर्णक माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया तो power house of the cell होता है। लाइसोसोम उपस्थित होता नहीं है, तो ये तो होगा नहीं। लवक में उपस्थित होते हैं। पादप कोशिकाओं में वर्णक लवक में उपस्थित होते हैं जो कोशिकाओं को रंग प्रदान करते हैं। सो राइट ऑप्शन बी होगा।
निम्न में से उभयलिंगी पुष्पों की विशेषता है, तो केवल पुंकेसर की उपस्थिति नहीं, केवल अंडप की उपस्थिति नहीं, अंडप एवं पुंकेसर दोनों की उपस्थिति। राइट ऑप्शन सी होगा। उभयलिंगी वे पुष्प होते हैं जिनमें मादा जननांग अंडप एवं नर जननांग पुंकेसर दोनों उपस्थित होते हैं, जैसे मटर एवं गुड़हल का पुष्प। तो इसमें से सी ऑप्शन सही होगा, अंडप एवं पुंकेसर दोनों की उपस्थिति। तो फ्रेंड्स ये रहे Eduteria के Full Syllabus Test-1 के क्वेश्चन के डिस्कशन का पार्ट वन। आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thank you very much.